बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब ठीक ठाक होंगे। आज की वीडियो बेबी फ्रॉक्स से रिलेटेड है। इस वीडियो में आपको डिफरेंट स्टाइल की बेबी फ्रॉक्स दिखाई गई हैं। इस वीडियो में जो आपको फ्रॉक्स के आइडियाज़ दिखाए गए हैं वो summer सीज़न के हवाले से हैं। अगर आप भी summer सीज़न के से रिलेटेड अपने बेबीज़ की फ़्रॉक्स बनवाना चाहते हैं तो इस वीडियो में आपको डिफरेंट स्टाइल और डिफरेंट आइडियाज़ दिए गए हैं। मुझे यकीन है कि इस वीडियो में दिखाए गए आइडियाज़ आपके लिए बहुत हेल्पफुल होंगे। अगर मेरी वीडियो में से कोई भी आइडिया या कोई भी डिज़ाइन आपके लिए हेल्पफुल होता है तो आप उसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, या अगर आप चाहें तो ये वीडियो अपने पास सेव करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। बेसिकली फ़्रॉक्स पहन के लिटिल बेबीज़ बहुत प्यारी लगती हैं, उन पे बहुत ज़्यादा सूट करती हैं फ़्रॉक्स। तो ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड में है। आजकल ज़्यादातर छोटी बच्चियों के हवाले से फ़्रॉक्स के डिज़ाइन ज़्यादातर इन हैं। मुझे यकीन है इस वीडियो में दिखाए गए आइडियाज़ आपके लिए हेल्पफुल होंगे, आपको पसंद भी आएंगे। अगर आपको मेरी वीडियो में से कोई भी आइडिया आपके लिए पसंद आता है या अपनी किसी बेबी के लिए पसंद आता है तो आप उसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। मेरी वीडियो को अगर आप मेरी वीडियो पसंद करते हैं तो लाइक भी कर सकते हैं ताकि हमें आइडिया हो कि आपको हमारी वीडियो कैसी लग रही है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरी वीडियोस को लाइक कर दिया करें। आपका एक लाइक मेरे लिए बहुत अहम होता है। बेसिकली हमारा वीडियो बनाने का मेन पर्पज़ भी यही होता है कि आपको वो चीज़ें दिखाई जाएँ जो कि आजकल बहुत ज़्यादा इन हैं। आजकल ईद की वजह से और summer सीज़न की वजह से बेबीज़ को लाइट वेट ही फ्रॉक्स पहनाई जाती हैं। तो इस वीडियो में आपको ईद से रिलेटेड और summer सीज़न से रिलेटेड बहुत से आइडियाज़ दिखाए गए हैं। अगर आप अपनी बेबी का frock बनाना चाह रहे हैं तो इस वीडियो में आपको बहुत से आइडियाज़ दिए गए हैं। मुझे यकीन है कि इस वीडियो में दिखाए गए आइडियाज़ आपके लिए हेल्पफुल होंगे। अगर मेरी वीडियो में से कोई भी आइडिया आपको अच्छा लगता है तो आप उसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अगर आप मुझे और मेरी वीडियोस को अप्रिशिएट करना चाहते हैं तो मेरी वीडियोस को लाइक कर दें। आपका एक लाइक मेरे लिए बहुत अहम होता है। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कर लें ताकि मेरे आने वाली हर न्यू एंड ट्रेंडिंग वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। इस वीडियो को अगर आप लास्ट तक वॉच करेंगे तो आपको बहुत ज़बरदस्त और बहुत ट्रेंडिंग आइडियाज़ मिलेंगे जो कि आप ईद से रिलेटेड, summer सीज़न से रिलेटेड अपने बेबीज़ के बना सकते हैं। मुझे यकीन है कि इस वीडियो के थ्रू आपको बहुत हेल्प मिलेगी, आपको बहुत से आइडियाज़ मिलेंगे ताकि आप अपनी बेबीज़ को ईद से रिलेटेड, summer सीज़न से रिलेटेड फ्रॉक्स के आइडियाज़ बना के दें। मुझे अब तक के लिए सिर्फ इतना ही। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप अपना और अपनी फैमिली का बहुत सारा ख्याल रखें। मुझे भी और मेरी फैमिली को भी अपनी दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।